उत्तराखंड के काशीपुर कोतवाली में दुष्कर्म के प्रयास में पीड़िता की शिकायत पर 3 आरोपियों पर मुकदमा दर्ज करते हुए पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि थाना काशीपुर के मोहल्ला पंजाबी सराय निवासी सहाना ने अपने परिजनों के साथ पुलिस को आप बीती बताते हुए शिकायत की। उसके ही मोहल्ले के 3 युवकों ने घर में घुसकर उसके साथ जबरन दुष्कर्म करने का प्रयास किया, जिस पर आज थाना काशीपुर पुलिस ने तीनों आरोपी खिलाफ मुकदमा दर्ज करते हुए एक आरोपी सलीम को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं पीड़ित और उसके परिजनों ने बताया कि बीते शनिवार की दोपहर तीनों आरोपी उसको अकेला देख घर में घुस गए और जबरन दुष्कर्म करने का प्रयास करने लगे, जिसके बाद महिला ने अपनी आबरू बचाने के लिए शोर मचाया, जिसके बाद आस पड़ोस के लोगों को देख आरोपी भाग खड़े हुए। वहीं पीड़ित ने बताया कि वह 2 दिन से पुलिस को अपनी आप बीती सुना रही थी, जिस पर आज पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है। वहीं पुलिस का कहना है कि मामले की तफ्तीश जारी है, एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है, बाकी जल्द पुलिस के शिकंजे में होंगे। CRIME STORY के लिए काशीपुर से रफी खान की रिपोर्ट।
मेरे साथ में तीन लोग मेरे घर में आकर घुसकर मुझसे ज़बरदस्ती कर रहे थे। ये एक सलीम है, शकील है और एक फरमान है। ये लोग मेरे साथ में ज़बरदस्ती कर रहे थे। मैंने शोर शराबा मचाया तो सब ये निकल कर भागे। और जब उसके बाद में मोहल्ले वाले ने वो करा, गले पे छुरी रख रहे थे मेरे ये कि करवा ज़बरदस्ती, नहीं तो साली मार डालेंगे तुझे, ज़बरदस्ती कर रहे थे ऐसे कर कर। फिर मैं घबरा कर रोई पीटी तो जब ये चिल्लाने से ये भागे घर से बाहर में।
ये मामला मेरे परिवार से संबंधित महिला का है। शाहाना नाम है इसका। दो बच्चों की माँ है ये। इसका पति विकलांग है, घर से अक्सर काम से बाहर रहता है। वो एक एक महीने में, दो दो महीने में घर आता है। जो कुछ थोड़ा बहुत कमा के लाता है उससे ये गुजर बसर करती है। इसकी मजबूरी और लाचारी का फ़ायदा उठाते हुए इसके मोहल्ले के ही रहने वाले सलीम, शकील और फरमान, तीन लोग ये इससे रास्ते में छेड़खानी किया करते थे काफ़ी समय से, लेकिन ये अपनी इज्जत के कारण किसी को बताती नहीं थी घर में। लेकिन हद तो तब हुई जब ये तीनों लोग घर में घुस आए और आके इसके साथ बलात्कार का प्रयास करने लगे। जब ये शाहाना ने इनको किसी तरह से कब्जा नहीं दिया तो सलीम ने ये साथ में चाकू लेके आया था, चाकू निकाल के इसकी गर्दन पे रखा और बोला तुझे हम जान से मार देंगे, नहीं कपड़े उतार। इसके शोर मचाने, चीखने चिल्लाने पे वो इन्होंने इसके कपड़े तक तार तार कर दिए, फाड़ दिए। शोर मचाने पे तमाम मोहल्ले पड़ोस के लोग इकट्ठे होने लगे। तब ये देख के भीड़ आने लगी है, ये लोग निकल के घर में से भागे। पुलिस ने इसमें FIR हमारी लेके दर्ज कर दी। उसमें पुलिस ने मात्र एक व्यक्ति गिरफ्तार करा है, सलीम, जो मौके से ही गिरफ्तार करा। पुलिस तुरंत मौके पर पहुंच गई थी।
ये महिला है श्रीमती साना, इसने थाने में आकर रिपोर्ट दर्ज कराई कि इनके मोहल्ले के सलीम आदि 3-4 लोगों ने इनके घर में घुसकर इनके साथ मारपीट की और दुष्कर्म करने का प्रयास किया है। इसमें तुरंत मुकदमा दर्ज किया गया और आगे विवेचनात्मक कार्रवाई की जा रही है। हाँ, इसमें एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया गया है, इसे न्यायालय पेश किया जा रहा है।